नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं second part of investigation and scope of defects. इसमें हम कवर करेंगे scope of investigation, okay, factor to be ascertain during investigation of defects, okay, preliminary investigation क्या होता है, sources of information क्या होती हैं और systematic steps of diagnosis of defect, okay, तो इन सभी को हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। जो भी लोग मेरे चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले आप इसको सब्सक्राइब कीजिए। ये है सब्सक्राइब का बटन, इसको आप प्रेस कीजिए। साथ ही साथ जो बेल आइकन है इसको आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप इन सब का बेनिफिट ले सकें। scope of investigation ये क्या होता है? The scope of investigation of a defect depends mainly on the amount of fund. इसका मतलब क्या है? Investigation, जो डिफेक्ट हमारी बिल्डिंग में आया है उसको हम Investigation करवाएं या ना करवाएं, वो सारी चीज़ हमारी फंड पे डिपेंड करता है। ठीक है, जैसे किसी का बजट ही ना हो कि वो इतना Investigation करे, उस पर Diagnosis करे, वो डायरेक्ट उसको रिपेयर कर देता है। ठीक है, हम जैसे नॉर्मल फैमिली होती हैं छोटी, हमारी इतनी रिच फैमिली ना हो तो वो क्या करते हैं, कोई भी बिल्डिंग स्ट्रक्चर में कोई क्रैक आता है तो हम उसको सीमेंट पेस्ट से उसको फिल कर देते हैं। ठीक है, उसके पीछे क्या रीज़न है, किस वजह से वो क्रैक आया है, वो थर्मल जो टेम्परेचर वेरिएशन होता है उसकी वजह से क्रैक आया है, या कोई इन्वायरमेंटल इफेक्ट है उस पर, या लोड की वजह से एक्सेस होने की वजह से वो स्ट्रक्चर में क्रैक आया है, कोई डिफेक्ट आया है, हम ये सारी चीज़ उसमें चेक नहीं करते। ठीक है, तो ये सारी चीज़ हमारे फंड पे भी मैटर करता है। ठीक है, अब देखते हैं उसमें क्या-क्या स्कोप होते हैं। जैसे नेचर ऑफ द डिफेक्ट, ठीक है, डिफेक्ट किस नेचर का है, ठीक है, वो हमें पता करना होता है। जैसे लोड बेयरिंग, ये स्ट्रक्चरल है या नॉन स्ट्रक्चरल है, वो सारी चीज़ हमें पता होती है। ठीक है, फिर है the accuracy with which cause of defect need to be identified. ठीक है, अब जो एक्यूरेसी के साथ हम डिफेक्ट को पता करते हैं कि उसके पीछे रीज़न क्या है, उस डिफेक्ट में जो बिल्डिंग में आता है वो किस वजह से आता है, ठीक है, तो वो हमें पता करना होता है। The primary aim of investigation of the defect, ठीक है, जो डिफेक्ट हमारी बिल्डिंग में आया है वो Investigation के दौरान हमें पता करना होता है। ठीक है, तो ये हमारा एम होता है। ओके, तो ये सारी चीज़ें हमारे स्कोप में आती हैं। जैसे ये तीनों चीज़ें मिलके हम बता सकते हैं कि किस टाइप का डिफेक्ट है और उस पर कितना फंड लगाना, कितना पैसा उस पर लगेगा। जैसे यहाँ पे इस इमेज में आप देख सकते हैं, ये हमारा सीलिंग का प्लास्टर और साथ ही साथ स्लैब का कंक्रीट भी गिर गया है, ठीक है। काफ़ी सीरियस सिचुएशन होती है ये, जिसमें रेनफोर्समेंट में रस्टिंग हो जाती है, जंग लग जाता है, कोरोजन हो जाता है, ठीक है। तो इस टाइप के रिपेयर और मेंटेनेंस में खर्चा भी ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ऐसे ही हमें उसका पता लगाना ज़रूरी होता है कि डिफेक्ट किस टाइप का है, किस नेचर का है, और उसमें Investigation के थ्रू हम पता करते हैं और उसी के बेसिस पे हम उसको फंड लगाते हैं, उस पर पैसा लगाते हैं, ठीक है। अब आता है कुछ फैक्टर्स जो कि हमें Investigation करते वक्त ध्यान में रखने होते हैं, ठीक है। अब इसमें फैक्टर्स क्या हैं? Appearance and types of cracks, okay. जो क्रैक हमें दिखाई दे रहे हैं Investigation के दौरान वो कैसे हैं? कैसे होने का मतलब वो माइनर क्रैक्स हैं, यानी कि बिल्कुल फाइन जैसे हेयर होते हैं, बाल होते हैं, बाल जैसे बिल्कुल बारीक बारीक होते हैं, उसको हेयर क्रैक्स भी बोलते हैं, ठीक है। बिल्कुल बारीक क्रैक होते हैं और कुछ काफ़ी वाइड होते हैं, जैसे इस फिगर में आप देख सकते हैं ये क्रैक ये डैमेज हो चुका है बिल्कुल, इसमें क्या इसकी विड्थ, इसकी चौड़ाई काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। वो कैसे दिखाई देते हैं ये भी मैटर करता है। Load carrying capacity of the affected structure, जो अफेक्टेड स्ट्रक्चर है जिस पे अफेक्ट हुआ है उसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी कैसी है, ठीक है। यानी उसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी डिज़ाइन करते वक्त कम थी, बट उस पर बाद में लोड और आ गया है, ठीक है, ओवरलोड वो हो चुका है, ठीक है, ये हमें चेक करना होता है। Difference in design load and actual service load, ठीक है, जैसा भी हमने बताया जो डिज़ाइन लोड है और एक्चुअल लोड उस पर कितना पड़ रहा है, उसमें कितना डिफरेंस है वो पता करना होता है। स्प्रेड ऑफ defects, अब जो डिफेक्ट है वो कितना फैल चुका है, ठीक है, वो पता करना होता है, जैसे लोकलाइज्ड और ओवर द एंटायर एरिया, ठीक है, यानी कुछ पोर्शन पे अगर डिफेक्ट है या फिर पूरे स्ट्रक्चर पे, पूरे एंटायर एरिया पे वो डिफेक्टिव फैल चुका है तो वो पता करना होता है। Permeability of the affected concrete, okay, जो कंक्रीट है उसकी परमिएबिलिटी पता करनी होती है। Extent and source of dampness in building, ठीक है, बिल्डिंग में कहाँ से डैम्पनेस आ रही है, सीलन बोलते हैं डैम्पनेस को, वो कहाँ से आ रही है वो पता करना होता है। Chloride level of concrete, concrete में कितना क्लोराइड लेवल है वो पता करना होता है। Carbonation and depth of carbonation of affected concrete, ठीक है, जो कार्बोनेट कंपोनेंट होते हैं वो कंक्रीट में आते हैं और उसको कमज़ोर करते हैं, ठीक है, तो वो पता करना होता है। डिग्री ऑफ कोरोजन, ठीक है। कोरोजन यानी कि जंग लग जाना, हमारे जो स्टील बार्स हैं उसमें जंग लग जाता है, और भी स्टील के कंपोनेंट्स होते हैं उसमें जंग लग जाता है, तो वो भी हमें पता करना होता है। Types of defects in wood work, ठीक है, जितना भी लकड़ी का काम है उसमें कैसा डिफेक्ट है और कितने एक्सटेंट तक वो फैल चुका है वो पता करना होता है। Causes of leakage in water supply and drainage system, ठीक है, जो भी वाटर सप्लाई का सिस्टम है या फिर ड्रेनेज सिस्टम है उसमें कोई लीकेज तो ना हो, अगर लीकेज हो तो उसकी वजह से स्ट्रक्चर में डैम्पनेस स्टार्ट हो जाती है। ओके, तो ये सारे फैक्टर्स हमें अच्छे से ध्यान में रखने होते हैं जब हम Investigation करते हो किसी भी डिफेक्ट की। अब है preliminary investigation. प्रिलिमिनरी यानी कि सबसे पहले का जो हमारा Investigation होता है वो क्या होता है, ठीक है। Deterioration of building structure means certain elements of the building has become incapable of serving the expected use due to some damage in the element. Okay, इसका मतलब क्या है, जब कोई बिल्डिंग स्ट्रक्चर डेटेरियोरेट हो जाता है, टूट जाता है, तो उसका मतलब क्या है, वो अपना पूरी सर्विस नहीं दे पा रहा है जिस सर्विस के लिए उसको बनाया गया, ठीक है। The main consideration of such investigation is to find the source and root cause of the damaging force. Okay, जो स्ट्रक्चर डैमेज हुआ है, जो कंपोनेंट डैमेज हुआ है, तो उसके पीछे मेन कारण क्या है, तो वो हमें पता करना होता है ये, ठीक है। फिर है for this purpose it is very important to collect all the relevant data related to the affected structure, ठीक। स्ट्रक्चर से रिलेटेड जितना भी रिलेवेंट डाटा है वो हमें इकट्ठा करना होता है। ओके, जैसे क्या-क्या मटेरियल से हमारा स्ट्रक्चर बना हुआ होता है, ठीक है, जैसे ब्रिक है, सीमेंट है, सैंड है, या फिर उसमें हमने लाइम का यूज़ किया है, उसमें हमने स्टोन का या फिर वुड का यूज़ किया है, ठीक है। तो ये सारे कंपोनेंट्स और उसका डिज़ाइन की जो ड्राइंग है और स्ट्रक्चरल ड्राइंग है, ये सारे कंपोनेंट, ये सारे डाटा हमें इकट्ठा करना होता है, ठीक है। अब इसमें स्टेप्स क्या-क्या हम यूज़ करते हैं। For deteriorated building is kept undisturbed, ठीक है। प्रीलिमिनरी जो Investigation हम करते हैं, सबसे पहले जो Investigation करते हैं उसमें पहला स्टेप क्या है, जो हमारी बिल्डिंग ख़राब हो रही है, डेटेरियोरेट हो रही है, उसको हम डिस्टर्ब बिल्कुल नहीं करते, ठीक है। उसमें कोई भी वाइब्रेशन, कोई भी हैवी इक्विपमेंट से हम उसका आसपास का मूवमेंट नहीं करते ताकि वो गिर ना जाए, ठीक है। तो धीरे-धीरे और आराम से उसका Investigation किया जाता है, ठीक है। During the first visit to the site photographic data of the deteriorated building is collected, ठीक है।
फोटोग्राफ लिए जाते हैं उस बिल्डिंग के कि कहाँ कहाँ पे क्या क्या डिफेक्ट है, ठीक है। फिर है all symptoms at site are carefully recorded for further analysis. Okay, जितना भी डाटा वहाँ से मिलता है उन सभी को नोट किया जाता है फर्दर एनालिसिस के लिए, ठीक है। ये सारा डाटा आगे फ्यूचर में किसी और बिल्डिंग में कोई डिफेक्ट आता है तो उसके रेफरेंस के लिए भी इनका यूज़ किया जाता है, ठीक है। All the concerned persons are interviewed, ठीक है। जो पर्सन, जो आदमी उस बिल्डिंग में रहते थे तो उन आदमियों से भी पूछा जाता है, उनका इंटरव्यू लिया जाता है कि इस बिल्डिंग में ये डिफेक्ट किस वजह से आया है, कि आप यहाँ पे रहते हैं तो आपको इसके बारे में पता होगा, तो वो डिफेक्ट के बारे में उस आदमियों से इंटरव्यू भी लिया जाता है, ठीक है। तो ये स्टेप्स आप सबसे पहले फॉलो करते हैं ड्यूरिंग preliminary investigation. ओके, अब sources of information. अब जो बिल्डिंग डैमेज होने वाली है या डिफेक्टिव है उसको हम डिफेक्ट क्या है, कैसे हुए हैं, तो वो सारी इंफॉर्मेशन हम इकट्ठा करते हैं। कैसे? सबसे पहले उसकी ड्राइंग एंड स्पेसिफिकेशन। ओके, उस बिल्डिंग स्ट्रक्चर की हम ड्राइंग देखते हैं, उसके स्पेसिफिकेशन देखते हैं, ठीक है। डायमेंशन कहाँ कहाँ पे किस कॉलम, बीम, दीवार के क्या क्या डायमेंशन ड्राइंग के अकॉर्डिंग दिए गए हैं और उसमें डिफेक्ट होने के बाद क्या चेंज आया है, तो वो हम स्टडी करते हैं, ठीक है। ड्राइंग्स और स्पेसिफिकेशन हम चेक करते हैं, यहाँ से इंफॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं। ओके, फिर हम इंफॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं कंसल्टेंट एंड आर्किटेक्ट से, ठीक है। आर्किटेक्ट या कंसल्टेंट को हम बुलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि हम इसमें जो मटेरियल है उसकी स्पेसिफिकेशन क्या थी, ठीक है, वो डिज़ाइन के अकॉर्डिंग चेंज है या नहीं है, ठीक है, ये सारी चीज़ें पता करते हैं। Site notes and reports, construction करते वक्त साइट पे कुछ नोट्स भी बनते हैं बिल्डिंग से रिलेटेड, ठीक है, अलग से कुछ रिपोर्ट्स भी तैयार की जाती हैं, तो ठीक है, तो उनकी भी स्टडी की जाती है जिससे हम इंफॉर्मेशन इकट्ठा करते हैं, ठीक है। फिर जो मेंटेनेंस के मैनुअल हैं, बिल्डिंग मेंटेनेंस के मैनुअल है, उसकी स्टडी की जाती है, ठीक है। फिर है इंटरव्यूज़, जैसे कि हमने बताया वहाँ पे रहने वाले आदमी हैं उनसे भी डाटा इकट्ठा किया जाता है, उनका इंटरव्यू लिया जाता है। ओके, फिर है इंस्पेक्शन, फिजिकली बिल्डिंग में जाके वहाँ पे इंस्पेक्ट किया जाता है कि क्या-क्या डिफेक्ट हमारी बिल्डिंग में आए हैं और उनके पीछे मेन रीज़न क्या-क्या हो सकता है, ठीक है। फिर टेस्ट किए जाते हैं, मेजरमेंट के लिए जाते हैं, उन सारे टेस्ट और मेजरमेंट का जो डाटा इकट्ठा होता है तो इंफॉर्मेशन में वो हेल्पफुल साबित होता है, ठीक है। जब हम डायग्नोसिस करते हैं किसी भी डिफेक्ट का तो वो सारी चीज़ें हमारे हेल्पफुल साबित होती हैं।
ओके, अब कुछ detailed steps for diagnosis of defect. जब हम डिफेक्ट को डायग्नोस करते हैं तो उसमें हम क्या-क्या चीज़ें चेक करते हैं, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। ये देखिए, diagnosis of defect is very challenging. किसी भी डिफेक्ट को डायग्नोस करना, उसकी बीमारी क्या है, बिल्डिंग में बीमारी क्या है, वो पता करने के लिए बहुत ही ध्यान से काम करना होता है, बहुत ही चैलेंजिंग ये टास्क होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि कई बार जो डैमेज होता है बिल्डिंग में वो एक जैसा होता है, ठीक है। जैसे दो बिल्डिंग या दस बिल्डिंग है, सभी में डैमेज एक जैसा दिखाई देता है, उसमें सिमिलर टाइप के क्रैक्स आते हैं या फिर उसका पेंट वगैरह ख़राब होता है, बट उसमें जो रीज़न है वो अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कोई ठंडा एरिया है जहाँ पे बर्फ़ पड़ती है, या उसके अपोजिट में एक दूसरा एरिया है वहाँ गर्मी ज़्यादा पड़ती है, बट दोनों बिल्डिंगों में क्रैक्स सेम आए हैं, ठीक है। तो ये भी हो सकता है कि डिफेक्ट सेम हो बट लोकेशन और बिल्डिंग अलग-अलग हो, ठीक है। तो ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड काम होता है डायग्नोस करना, ठीक है। फिर क्या है, देखिए ये बताया मैंने, sometime symptoms of damage buildings are common, ठीक है। सिम्टम उसमें सेम हो सकते हैं बट उसके पीछे जो रीज़न है, कोज है, वो अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए hence diagnosis the exact cause of damage out of a large number of possible cause is exactly a challenging and demanding task, ठीक है। बहुत सारे पॉसिबल जो रीज़न हो सकते हैं उस डिफेक्ट से रिलेटेड, उनमें से एक एग्जैक्ट हमारा जो डिफेक्ट है, सॉरी, एक एग्जैक्ट जो रीज़न है, एक कारण है, वो पता करना एक चैलेंजिंग काम होता है, ठीक है। तो ये डिफेक्ट्स पता करने के लिए, डिफेक्ट को डायग्नोस करने के लिए ये स्टेप हम करते हैं। ये है हमारे स्टेप्स। देखिए अब यहाँ से पता लगेगा हमें कि हम कैसे उसको चेक करेंगे। सबसे पहले हमारा स्टेप आता है फिजिकल इंस्पेक्शन, ठीक है। बिल्डिंग में हमें फिजिकली जाके देखना होता है कि क्रैक्स कैसे कैसे और क्रैक्स या डिफेक्ट कोई पार्ट गिर गया या डैमेज हो गया, वो सारी चीज़ें हमें फिजिकली जाके चेक करना होता है, ठीक है। फिर आता है प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन, क्या प्रॉब्लम है वो हमें पता करनी होती है, ठीक है। वो, वो सारी चीज़ें हमें फिजिकली जाके ही पता लगती हैं। फिर आता है एग्जामिनेशन ऑफ एक्चुअल लोड्स, ठीक है। प्रॉब्लम क्या है, अब प्रॉब्लम के बाद सेकंड स्टेप आता है हमारा, जो एक्चुअल लोड बिल्डिंग पे आ रहा है वो कितना है, ठीक है। डिज़ाइन लोड तो हमें पता लग जाएगा ड्राइंग से, बट एक्चुअल लोड कितना आ रहा है वो हमें वहाँ पे जाके ही पता लगेगा, ठीक है। फिर करते हैं actual, sorry, estimation of actual construction.
ठीक है, इसके बाद हमें पता करना होता है कि यहाँ पे एक्चुअली कंस्ट्रक्शन क्या किया जाना है। ठीक है, उसका एस्टिमेट क्या होगा। अब हम देखते हैं वेदर सेफ, क्या वो सेफ है, ओके, वेदर रिपेयरेबल और मेंटेनेबल। अगर हमारा स्ट्रक्चर रिपेयरेबल हो या मेंटेनेबल हो तो उसमें दो चीज़ें होती हैं। ठीक है, फर्स्ट चीज़ यस वो रिपेयरेबल है, ओके, इसका क्या मतलब है, और सेकंड है नो, अगर हमारी बिल्डिंग रिपेयरेबल नहीं है। ठीक है, दो चीज़ें आई, एक या तो रिपेयरेबल है या फिर रिपेयरेबल नहीं है। अब दोनों चीज़ों को हम कंसिडर करेंगे। ठीक है, रिपेयरेबल हमारा है, हमने फर्स्ट चीज़ लिया रिपेयरेबल है, तो क्या होगा, वेदर रिपेयरेबल और मेंटेनेबल। अगर रिपेयरेबल है तो उसमें से भी दो ऑप्शन हमारे बनते हैं। अगर रिपेयरेबल है तो उसको यस, ठीक है, रिपेयरेबल है तो हम उसमें क्या करेंगे, design and carry out appropriate of repair and maintenance. अगर रिपेयर करने लायक है वो, ठीक है, तो हम उसको रिपेयर करेंगे, उसकी मेंटेनेंस करेंगे, ठीक है, बिल्डिंग की। अगर रिपेयरेबल वो नहीं है, ठीक है, तो उस बिल्डिंग को हम छोड़ देंगे, डेमोलिश कर देंगे या फिर दोबारा उसको बना देंगे, रिकंस्ट्रक्ट उसको कर देंगे। ओके, तो ये थे हमारा फर्स्ट स्टेप जिसमें हम यस की तरफ आगे मूव किया है। अब देखते हैं जब नो, अगर हमारी बिल्डिंग रिपेयरेबल नहीं है, अब क्या है, रिपेयरेबल नहीं होने पे भी दो चीज़ें बनती हैं, वेदर रिहेबिटेशन पॉसिबल, अगर हमारी बिल्डिंग रिपेयरेबल नहीं है, हम उसको रिपेयर नहीं कर सकते, ठीक है, वो रहने लायक है या नहीं, अब ये पता करना होता है। ठीक है, तो हमने देखा रिपेयर होने के, रिपेयरेबल तो नहीं है वो बिल्डिंग, अब उसमें रिपेयर होने लायक है तो उसको हम, सॉरी, रहने लायक है तो हम उसको रिपेयर कर देंगे, मेंटेन कर देंगे, ठीक है। और रहने लायक अगर नहीं है, रहने लायक अगर नहीं है तो फिर हम इसको डेमोलिश कर देंगे, तोड़ देंगे उसको, या फिर तोड़ने के बाद उसको दोबारा से बना लेंगे, ठीक है, या फिर उस स्ट्रक्चर को हम छोड़ देंगे, ठीक है। अब एक बार दोबारा से हम इसको एक रिवाइज कर लेते हैं, क्या क्या चीज़ें हमने इसमें डिस्कस की। ये देखिए, थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ मैं इसको।
फिजिकल इंस्पेक्शन हमें करना है, वहाँ पे देखना है क्या प्रॉब्लम है, एग्जामिन करना है एक्चुअल लोड्स की, फिर है एस्टिमेट करना है एक्चुअल कंस्ट्रक्शन हमें कितना करना होगा, ठीक है। अब उसकी सेफ्टी के ऊपर क्या है, वेदर सेफ, अगर रिपेयरेबल है, रिपेयरेबल है यस, तो रिपेयरेबल है तो उसको हम रिपेयर कर देंगे, ठीक है, मेंटेनेंस कर देंगे उसकी और हमारा स्ट्रक्चर तैयार हो जाएगा। अगर रिपेयरेबल नहीं है तो हम उसको तोड़ देंगे, अबंडन कर देंगे, छोड़ देंगे उसको, ठीक है। अब दूसरी चीज़ क्या आती है, अगर रिपेयरेबल वो नहीं है, रिपेयरेबल नहीं है तो हम चेक करते हैं वो रहने लायक है या नहीं है, ठीक है। रहने लायक है यस तो उसको हम रिपेयर करेंगे, मेंटेन करेंगे। अगर रहने लायक नहीं है तो भी हम उसको तोड़ देंगे, उसको दोबारा से रिकंस्ट्रक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये थे कुछ सिस्टमेटिक स्टेप्स जो कि हमें डायग्नोसिस, जब हम डिफेक्ट का पता करने जा रहे होते हैं कि उसका रीज़न क्या है, उसको डायग्नोस करने हम जाते हैं तो हमें ये फॉलो करने होते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। इसको आप हाथ से बना के देखना, एक दो बार रिवाइज करना, आपको ये अच्छे से याद हो जाएगा। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you for watching, have a good day.